नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टॉप 25 पर मुख खबर जानते हैं जार्खन की धर्थी ऐसे अनेक बीर सपुतों की जननी रही है जिनके त्याग और बलिदान की संघर्ष गाथा हमें राष्ट्र और राज्य के लिए कुछ करने की प्रेना देती है हमें साहस और बल प्रदान करती है अलग जार्खन के संघर्ष में अनगीनित लोगों ने अपनी सहादत दी है मुखे मंत्री ने आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कारकराम अबवा आवास योजनाओ वा मुख्य मंत्री गराम गाड़ी योजना समेत कई योजनाओ वा नीतियों का सुभारम किया राज्य वासियों को 7,042 कुलो रूपए की 906 योजनाओ की सोगाद दी वहीं 18,034 युवाओ को ओफर लेटर दिया 260 कुलो रूपए की परिसंपती बाठ कर लाभकों को ससक्त और स्वावलंबी वनने की राह दिखाई और खिलाडियों को पुरुस्कृत कर उनकी उपलब्धियों को समान दिया PM नरेंद्र मोदी के जार्खन दोरे के दोरान लापरवाही पर तीन पुलिस कर्मी सस्पेंट PM नरेंद्र मोदी के जार्खन दोरे के दोरान कर्तब्य में लापरवाही बरतने के कारंतीन पुलिस कर्मी पर गाजगिरी है पुलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है। पुलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है। पुलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया। जब भी कोई नेता उलिहातू आता है उनके सामने यह मांग जरूर रखते हैं। इस बार भी उम्र के इस पड़ा में उन्होंने प्रधान मत्री नायन मोदी से एक बड़े घर की मांग की है। प्रधान मत्री नायन मोदी ने बुद्धवार को देश बर के आठ करोर से अधिक किसानों को प्रधान मत्री किसान युजना की पंद्रहवी किस्त के रूप में 18,000 को रूपए जारी किये। जारकन के खुटी जीले में जन जातिय गोर दिवस से सम्मंदी समारों में प्रधान मत्री ने बटम दबाकर किसानों के बैंक खाते में डिजिटल रूप से रकम हस्तांत्रित की। जारकन की जा चुकी है। जारे हुए फैंस ने भारत की जीत का जर्ष्न मनाया। नारा लग रहा था कि गली गली का नारा है वर्ल्ड कप हमारा है। कोई बिराट बिराट का सोर मचा रहा था तो कोई सम्मी समी के नाम के जयकारे कर रहा था। जम्मु कस्मीर के डोड़ा में खाई में गिरी बस 36 की मौत उनईस घायल। असार इलाके में किस्तवाला से जम्मु जा रही बस अन्यंत्रित होकर 300 फिट गहरी खाई में गिर गई। इस हाधसे में 36 लोगों की मौत हो गई वहीं 29 लोग घायल हुए हैं। सभी घायलों को किस्तवार और डोड़ा के अस्पतालों में भरती कराया गया। अस्थानिये लोगों के अलावा पुलिस और राजय आपदा मोचन बल के जवान राहत बचाव कारे में जुटे हुए हैं। बतादे दोड़ा में सुबह लगभग 11 बच कर 50 मिनट पर NHW 244 पर त्रूगल अस्थर में एक बस दुरगाटना ग्रस्थ हो गई जिसके पैणाम सरूप 36 लोगों के मृतियों हो गई और 19 अने घायल हैं। बस किस्तवारा से जमू जा रही थी बचाव अभियान चलाया जा रहा है। जार्खन से तीन लोग कारिकरा में पहुंचे इसमें मुख्य अतिथी के रूप में अधिवक्ता महेंद्र पीटर तिग्गा ने कहा है कि चाय बगान के आदिवासियों को अपने हक अधिकारों के प्रति जागरूप रहने क्यों सकता है। कानूर और सविधान ने देश के सभी आदिवासियों को पहचान सब्यता इतिहास भासा संस्क्रिती और जमीन बचाने का अधिकार दिया है। आदिवासियों को नहीं मिली उचित जगा सियम हमन्त ने पियम मोदी के सामने कही। आदिवासियों को लेकर अपनी चिंता से भी पियम को आउगत कराया। मुख्यमंतिरी ने यह भी कहा है कि इतिहास में आदिवासियों को उचित जगा नहीं मिली। आदिवासियों होने का मुझे गर्व है। सरकार आपके द्वार कार्म के जरिये लोगों तक योजनाय पहुंचाई जा रही है आदिवासी विकास का लक्षे है रांची में नबालिक से दुसकर्म और धमकी देने के मामले में एफा यार दर्ज राजधानी रांची के सुखदेव नगर थाना छेतर की रहने वाली बारा साल की नबालिक लड़की को जान से मानने की धमकी देकर दुसकर्म किया गया दुसकर्म का आरोपी पड़ोसी नीरज खोसला पर लगा है इस समद में नबाली के ब्यान पर CID जाच के बाद आरोपी नीरज खोसला के खिलाप सुखदेव नगर थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई दर्ज प्राथमिकी में आरोप लगाया गया है कि आरोपी ने दुसकर्म के दरान उसका नगन तस्विर खीच ली उस तस्विर को वाइरल करने की धाम की देकर अगस्थ 2022 से उसके साथ लगाता दुसकर्म किया करता था राची में स्राधा भाव से की गई भागवान चित्रगुप्त की पूजा राज़ानी राची में चित्रांच समाज की लोगों ने धूम धाम से चित्रगुप्त पूजा की सहरी चित्रे में बिहार कल्ब, कचहरी रोड, धुरुवा, हिनू, बर्यातू, कोकर, सहित कई अस्थानों पर भागवान चित्रगुप्त की परतीमा स्थापित कर भगतों ने पूजा अर्जना की चित्रगुप्त पूजा में चित्रांच समाज की भागेदारी सबसे अधिक देखी जा रही है चित्रांच समाज के लोगों ने अपने अपने घरों में भागवान चित्रगुप्त की पूजा के साथ साथ कॉलम दवात और किताब कॉपी की भी पूजा की है बता दे बिहार कल में आयोजी चित्रगुप्त पूजा में राज गौव सेवा आयोग के अध्यक राजी उरंजन परसाद कॉंग्रेस के परदेश महासचीव राकेश सीनहा भी पहुँचे पीम मोधी ने जार्कन के भाई बहनों को 22 सहित दिया तेवहारों का उपहार बावुलाल मरांडी प्रधान मंत्री नायंद मोधी की दो दिवसे जार्कन यात्रा के बाद भरतिय जनता पर्टी के परदेश अध्यक्स बावुला मरांडी ने कहा है कि पीम ने सुबे के भाई बहनों कुत्ते वहारों का ब्याज सहीत उपहार दिया। लंबे समय से प्राथमिक सिक्षकों की लंबी चल रही प्रोनाती को पूरा करने तथा इसमें उत्पन विभीन, विवादो और आपतियों को खत्म करने के लिए स्कूली सिक्षायम सक्षर्टा विभागने सबी उपायुक्तों और जीला सिक्षा अधिसकों को नाया आदेश जारी किया है इसके तहट अब वैसे प्रारंभिक सिक्षक जिनकी 20 सालों की सेवा पूरी हो चुकी है उन्हें अब सीधे प्रधाना ध्यापक के पद पर प्रोनाती के लिए उन्हें आसनातक प्रसिक्षित पद पर 5 साल की सेवा पूर्णी करने की बध्याता नहीं होगी देवघर में 90% बिजली बिल निकालने वाले उर्जा साथ होंगे पूरस्क्रीत बिली उभोकताओं की बिलिंग समंधी समस्या के निवारन के लिए बिधूत परमंडल के सभागार में मंगलवार की साम बिजली बिभा के पताधिकारों ने उर्जा साथ होग साथ बैठक की बैठक के अध्यक्स्ता करते हुए अधिक्षन अभियंत्या कृष्ण कुमार सिंग ने कहा है कि देवघर में बिल क्रेलेंस एक बड़ी समस्या है निधायत लक्ष के मुताबिक उभोकताओं को बिल नहीं मिलने के कारण वे समय पर बिल जमा नहीं कर पाते नतीजा रायस् फिस्दी एफर्ट लगाए वर नवे फिस्दी बिल निकासी के लक्ष को पूरा करें जो उर्जा साथी दिये के लक्ष के मुताबिक आंकड़े को छूपाएंगे उन्हें प्रस्कित किया जाएगा वहीं जिन उर्जा साथियों का परदसन खराब होगा उन्हें दंडित भ फिस्दी गए है इसे बीच सबकी निगाह हैं महापर्वेच्ष च्ठ के दर मौसम के मिजाज बठीकी है मौसम विभाग के पुरोनमान के मुताबिक महापर्वेच्ठ में बारिस की संबवना है च्षठ की सुरुात बारिस हो शकती है 17 नौंबर को राज्य में हलकी बारिस की संभावना है वहीं 21 नौवंबर तक जारकन में आस्मान में आसिक बादल छाय रहने की संभावना व्यक्त की गई आपको बता दे कि 17 नौवंबर से 6 महापर्व सुरू हो रहा है 4 दिवसे महापर्व 20 नौवंबर को संपन हो जाएगा मौसम विभाग ने अपने पूरोनमान में बताया है कि जारकन में अगले 3 दिनों के दोरान निवतम तपान में धिरे धिरे 3 से 4 डेगरी सेलसेट की बढ़ोतरी हो सकती है पच्मी सिंभूम के जंगल में आईडी से ग्रामिन घायल पच्मी सिंभूम के गोईल के रापरखन इस्थीत कुईंडा पंचायत के 1 ग्राम बोई 25 संग के आजपास इलाकों में IDB स्फोर्ट में एक ग्रामिन गंभी रूप से घायल हो गया घायल ग्रामिन बयार वीर गाव निवासी मधू तैसूम को इलाज के लिए बुद्धवार को चक्रधरपूर समुदाइक स्वास्त के दमें भर्ती कराया गया जहां से बेहतर इलाज के लिए चाईबस अस्पताल डेफर कर दिया गया एसपी अधुतोस सेखार ने प्रेस भीगेप्ती द्वारा यह जनकारी दिया है एसपी ने कहा है कि मंगलवार को मधू तैसूम लकडी काटने के लिए बमाया बुरू एवाम बोयपाई ससंग के आसपास के जंगल गया था जहां वह नक्सलियो दोरा लगाया गया आईडी की चापेट में आ गया है भगवान बीर्शा मुंडा की धर्ती से पीए मोधी ने कहा मैंने नमक खाया है कर चुकाने आया हूँ बुद्धवार को पधान मधिनायन मोधी रांची में थे यहां उन्होंने आदिवासी समाज के लोगों के लिए कई अहम एलान किये है पीए मोधी ने कहा हमारी सरकार पीएम जन्मन व्यजना के तहट उन आदिवासी तक पहुँचेगी जहां तक अब तक कोई सरकार नहीं पहुची यह वैसे आदिवासी है जो जंगल में रहने को मजबूर है देश के 22 यार से ज़्यादा गाओं में रह रहे आईसी 75 जन्जातिय समुदाय की पहचान हमारी सरकार ने की है जैसे पिछडों में भी अती पिछडे होते है वैसे ही आदिवासीों में यह सबसे पिछे रह गए आदिवासी है देश में इनकी संख्य लाखों में है इन सबसे पिछडे आदिवासीों को मुल्च सुविधाय आजादी के 75 साल भी नहीं मिली है इनकी कई पिढ़ियों ने वर्सों तक इसकूल नहीं देखा रेल देखना तो दूर इन्हें ट्रेन की आवाज तक नहीं सुनी पिएम ने अपने सम्मोधन के दोरन कहा मैंने कभी समाज के आखरी व्यक्ति का नमक खाया हूँ मैं आज भागवान बिर्स्ता मुंडा के धर्ती पर ओकर्ज चुकाने आया हूँ कांग्रेस का आरोप 36 गड़ बिधान सभा चुनाव पर भावित करने जार्खन आये थे पिए परधान मत्रि नायंद मदी के दो दिवस्य जार्खन दोरे को कांग्रेस ने 36 गड़ चुनाव को पर भावित करने की कोशिस करार दिया है ज्यार्खन पर्देश मुख्याले में मीडिया से रूबरू होते हुए पर्देश कॉंग्रेश अध्यक्त रायस्टाकू ने कहा कि पर्दान मंत्री नायंद मदी इस बात को नहीं समझ पाए कि ज्यार्खन के लोगों ने उनका भव्य स्वागत पर्दान मंत्री के तोर पर किया ना कि भाजपा के नेता के रूप में उनका स्वागत किया जार्खन के खुटी जिले कोली हातू में धर्ती अबाकी पवित्र भूमी का इस्तेमाल पाँच राजियों के चुनाव के लिए करने का आरोप कॉंग्रेस ने लगाया परदेस, कॉंग्रेस, अध्यक्ष राजिस ठाकु ने कहा है कि जिस तरह से पूरा मंच का भागवा करन किया गया आज भी जो व्यक्ति बावुला मरांडी भाजपा के विधायक तक नहीं है उन्हें मंच पर जगह दिगाई, इससे यही सावित होता है कि जारखंड दोरे पर आय परदान मतिक नजर चातिस गड़ पर है कॉहरे के कारण जारखंड से चलने वाली कई ट्रेने रद सर्दी की धस्तक के साथ ही कॉहरे का परकोप सुरू हो गया है इसका असर कोडारमा होकर चलने वाली कई महत्यपुन ट्रेनों पर पड़ी है अब ऐसे में रेलवे ने दिसंबर से फरवारी माह तक इस कोडारमा होकर चलने वाली कई ट्रेनों को रद कर दिया है काई ट्रेनों को अगले अलग अलग तीथियों को रद करने की घोसना की गई ऐसे में छुटिया मनाने वाले साधी बिवाह में जाने वाले घरों में परिसानी बढ़ गई है घाने कोहरे के पुर्णमान को लेकर पहले ही सियालडा अजमेर एक्सप्रेस के दिसंबर से एक मार्ज तक सब्ता हमें तीन दिर रद करने की घोसना हो चुकी है संटिंग के दवरान अलेपी एक्सप्रेस बेपटरी डियारेम ने दिये जाच के निर्देश धनबाद अलेपी एक्सपरेश ट्रेन संटिंग के दवरान बरमसिया रेलवे फाटक के पास पटरी से उतर गई घटना की जनकारी मिलते ही रेल करमचारी घटना तल पर पहुंचे वरिया अधिकारियों की नेदेश पर रहात बचाव कारे तुरंत शुरू कराया गया देर दो घंटे की कड़ी मकसद के बाद पटरी से उतरे रेल इंजन को वापस ट्रेक पर लाया गया इस घटना के कार्ण धनबाद से अलेपी एक्सपरेश ट्रेन लगभग दो घंटे बिलम से खोलने की सुचना जारी की गई बदले समय के बाद यह ट्रेन दो पर एक बच कर पैतिस मिनट पर रवाना की गई पीए मोधी ने राजभोन में उनईसवेखतर के यूध में इस्तेमाल मिंग एकईस लडाकु बिमान का किया अनावरन परदान मति नयांद मोधी ने बुद्धवार को राँची के राजभोन में मिंग एकईस लडाकु बिमान का अनावरन किया इस लडाकु बिमान का इस्तेमाल उनईसवेखतर के बंगलादेश मुक्त संगराम में किया गया था इस मोके पर ज़ारखन के राजपल सीपी राधाकृष्ण नवा सीम हेमान सुरेन मोजूद थे आपको बता दे कि पीम मोधी दो दिवसे ज़ारखन दोरे प्रमंगलवार की रात साड़े नौ बज़े बिसेश बिमान से राची अरपोट पर पहुँचे थे उतराखन्ड टोनल हाज़सा एयर लिफ्ट कर लाए जाएंगे ज़ारखन्ड उतराखन्ड के उतरकासी जीले के यमुनोत्री के निर्वानाधिन सुरंग में फसे माईदुरो की साकुसल वापसी के लिए ज़ारखन्ड आपदा की तिन से सैटी मोहा पहुँच गई है जयब IT के CEO भुनेस परताप सिंग के नितित्य में गई टीम ने उतराखन्ड के अधिकारियों संपर्क कर जनकारी ली भुनेस ने बताया है कि सभी स्रामिक सुरक्षी थाए अधिकारियों एवं परिजनों ने स्रामिकों से पाइप के जरिये बात भी की है स्रामिकों ने बताया है कि वह सुरक्षी थाए परतिनिधियों ने गिरीडी के बिर्नी निवासी बिस्वजीत कुमारवर्मा वा सुबध कुमारवर्मा से बात चित की अधिकारियों ने कहा है कि जर्कण के सभी 15 स्रामिक सुरक्षी थाए शुरंग से बाहर निकलने के बाद सभी स्रमिकू के यर लिफ्ट कर जार्खन लाया जाएगा जार्खन में इडी अधिकारियों को मिली एक स्रेनी की सुरक्षा जार्खन में बहुँ चर्चित धन सोधन मामलो की जाच कर रहे परवतन इदे सालाए के सहायक निदे सक देव बरत जाक को केंद्र सरकार की ओर से मंगलवार को ससस्तर सुरक्षा कवर परदान किया गया सुत्रो ने PTI भासा को बताया है कि केंद्रिय सुरक्षा एजन्सियों दोरा संभावित खत्रे वालों लोगों के बारे में तैयार रिपोर्ट में इडी के सहायक निदे सक देव बरत जाको बाहु बालियों और माफियाओं से खत्रे के असंका का जिक्र किये जाने के बाद केंद्रिय गिर्फ मंत्रा ने उन्हें एक स्रेनी की सुसस्तर सुरक्षा परदान किया कि सुरी समरीदी योजना 5,576 को मिले गा लाब मुखेमंपर हमंसुरे नस्थापना दिवस के मौके पर जारखन के छत्रा को बड़ितो नीदिये दरसल मुक्य मंत्री सावित्री भाई फुले की सोरी सम्रीदी योईना के तहट पांच लाग पचास और छात्राओं को दो सो एक सट कोड़ आर्थिक लाब देने की योईना बनाई गई है बरतमान में 6,51,000 से अधिक की सोरीओं को इस योईना से जोड़ा गया है सावित्री भाई फुले की सोरी सम्रीदी योईना के तहट राई सरकार काक्षा आठ से बरहावी तक की छत्राओं को 20,000 रूपे अनुदान सो रूप देती है यह रासी हर वर्ग के लोगों के लिए अलग-अलग होती है जारकन सरकार की अधिकारिक वेबसाइट जारगोब.in से मिली जनकारिक अनुदार काक्षा आठ और नौ में पढ़ने वाली छत्राओं को 25,000 रूपे और दसवी एगारवी अबरहावी की छत्राओं को 50,000 रूपे की रासी दी जाती है जबकि 18 वर्ण से अधिक होने पर 20 रूपे का लाब दिया जाता है धन्यवाद